दोस्तों, आप सभी का only Top Study channel पर स्वागत है। आज की वीडियो में हम देखने वाले हैं भारत की प्रमुख जनजातियों से संबंधित टॉप 45 क्वेश्चन आंसर्स, जो कि 100% दोस्तों परीक्षाओं में पूछे जाते हैं। ये वीडियो सभी परीक्षाओं के लिए महत्वपूर्ण रहेगी, तो पूरी वीडियो को एंड तक देखिएगा। 45 में से आप लोग कितने क्वेश्चंस के आंसर सही कर पाते हैं, अपना स्कोर कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। चलिए शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन है दोस्तों, भील जनजाति भारत में सर्वाधिक कहाँ पाई जाती है? ये क्वेश्चन वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, जल्दी से आंसर बताइएगा। मेरे प्यारे दोस्तों, इस क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा मध्य प्रदेश में। दोस्तों, अभी जो एग्जाम चल रहा है आपका SSC GD का, उसमें ये क्वेश्चन पूछा गया था और यहाँ से दोस्तों हर एक शिफ्ट में क्वेश्चन पूछा जा रहा है, तो ध्यान से इस वीडियो को देख लेना। दूसरा क्वेश्चन है, अहोम जनजाति भारत के किस राज्य से संबंधित है? तो दूसरे क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर क्या रहेगा? बिल्कुल सही उत्तर असम राज्य से, यानी कि बी राइट आंसर हो जाएगा। तीसरा क्वेश्चन आता है, थारू जनजाति पाई जाती है। देखिए ये भी बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, मार्क कर लेना इस क्वेश्चन को। और तीसरे क्वेश्चन का राइट आंसर क्या रहेगा? बिल्कुल सही, तराई प्रदेश में, यानी कि ऑप्शन दोस्तों यहां पर बी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन आता है, चेंचू जनजाति किस प्रदेश की निवासी है? दोस्तों इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या रहेगा? आप लोग कमेंट बॉक्स में आंसर बताते रहा करें अगर आपको आंसर पहले से पता होता है। इस क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर रहेगा आंध्र प्रदेश से, यानी कि बी राइट आंसर रहेगा। क्वेश्चन नंबर फोर का सही उत्तर। दोस्तों अगला क्वेश्चन आता है, बोडो निवासी हैं। तो मेरे प्यारे दोस्तों, बोडो कहाँ के निवासी हैं? इस क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा असम में, यानी कि राइट आंसर आपका डी हो जाएगा। मेरे प्यारे दोस्तों, गणतंत्र दिवस की जो हमारी सेल चल रही है इस टाइम पे, उसमें मैंने आपको जो सिक्स थाउजेंड की मास्टर PDF है वो केवल हंड्रेड रुपीज़ में प्रोवाइड कराई है। ये ऑफर छब्बीस जनवरी रात बारह बजे तक वैलिड रहेगा। सबसे इंपॉर्टेंट बात दोस्तों, ये PDF सभी एग्जाम को कवर करती है, इसीलिए मास्टर PDF है। इस PDF में आपको क्या-क्या मिलता है वो मैं बता देता हूँ। इस PDF में आपको History कंप्लीट मिलेगी, Geography भी कंप्लीट मिलेगी, Polity इकोनॉमिक्स भी पूरी कंप्लीट मिलेगी, साथ ही साथ Physics Chemistry Biology भी पूरा कंप्लीट है, Current Affairs भी कंप्लीट है और Computer भी कंप्लीट है। साथ ही साथ दोस्तों इसमें स्टेटिक GK के एक हज़ार क्वेश्चन भी ज़बरदस्त तरीके से कवर किए गए हैं। अगर आप इस PDF को परचेज करके पढ़ लेते हैं तो आपका 90% दोस्तों सिलेबस कंप्लीट हो जाएगा। और जितनी भी बुक है दोस्तों, जैसे लूसेंट है, लूसेंट जैसी कोई और इक्विवेलेंट बुक है जो आपको पढ़नी पड़ती है, उनको आपको पढ़ने की जरूरत नहीं पड़ेगी, क्योंकि उनका पूरा निचोड़ है ये 6000 क्वेश्चन। तो ये बहुत ही ज़बरदस्त PDF है और मात्र दोस्तों हंड्रेड रुपीज़ की आप मान लीजिएगा कि अगर आप लोग एक कोल्ड ड्रिंक और एक समोसा भी ले लेते हैं ना, तो उतने प्राइस में आपको ये पूरी PDF मिल रही है जो एग्जाम को क्रैक करा सकती है।
तो आप इस PDF को ले सकते हैं हमारे व्हाट्सएप नंबर से या फिर डायरेक्टली only top study website से या फिर नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए गए लिंक से। ध्यान रखिएगा दोस्तों, 26 जनवरी रात 12 बजे तक ही ऑफर वैलिड रहेगा। अगला क्वेश्चन दोस्तों बहुत ही जबरदस्त है, निम्नलिखित केंद्र शासित प्रदेशों में से ओंजो जनजाति के लोग किस में रहते हैं? छठे क्वेश्चन का जल्दी से आंसर बताइएगा और इस क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर रहेगा अंडमान और निकोबार द्वीप समूह में रहते हैं, यानी कि ऑप्शन ए राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन दोस्तों आता है, उत्तराखंड की सबसे बड़ी अनुसूचित जनजाति है। तो उत्तराखंड की सबसे बड़ी अनुसूचित जनजाति कौन सी है मेरे प्यारे दोस्तों? बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। अगर आप लोग इस क्वेश्चन का आंसर जानते हैं तो कमेंट बॉक्स में बता दीजिए। राइट आंसर रहेगा दोस्तों थारू, यानी कि डी राइट आंसर हो जाएगा भाई। अगला क्वेश्चन आता है दोस्तों, भारत की सबसे बड़ी जनजाति कौन सी है? ये भी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। और अगर आपको हमारा कंटेंट पसंद आता है दोस्तों, मेहनत पसंद आती है, तो वीडियो को लाइक करके अपने सभी भाई बहन दोस्तों के साथ में शेयर कर दिया करें जिनका एग्जाम अभी नज़दीक है या फिर जो भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं। आठवें क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर क्या रहेगा? बिल्कुल से भारत की सबसे बड़ी जनजाति जो है दोस्तों वो है गोंड जनजाति, यानी कि राइट आंसर ऑप्शन ए रहेगा। याद रखना भाई, इस क्वेश्चन को जरूर पूछा जाएगा किसी न किसी एग्जाम में। नौवां क्वेश्चन आता है, निम्नलिखित में से किस हिंदू त्योहार को थारू लोग शोक पर्व के रूप में मनाते हैं? देखिए आपसे यह भी पूछा जा सकता है कि दीपावली को दोस्तों किस आ, कौन सी जनजाति शोक के रूप में मनाती है? तो दीपावली को मनाते हैं, उल्टा करके क्वेश्चन को पूछा जा सकता है, आप लोगों को पता होना चाहिए, थारू लोग, ठीक है ना, ये आपको याद रखना है। दसवां क्वेश्चन आता है, भारत के निम्नलिखित में से किन राज्यों में थारू जनजाति निवास कर रही है? तो ये भी बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों। इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या रहेगा? बिल्कुल सही उत्तर आप लोगों ने किया है। देखिए उत्तराखंड तथा उत्तर प्रदेश में, ठीक है, अलग-अलग से भी क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं ऑप्शन देकर के, तो याद रखिएगा उत्तराखंड और उत्तर प्रदेश दोनों राज्यों में, यानी कि डी राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन आता है, निम्नलिखित क्षेत्रों में से कौन सा टोडा जनजाति का मूल निवास क्षेत्र है? दोस्तों इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या रहेगा? तो बिल्कुल सही उत्तर है दोस्तों, यहां पर राइट आंसर रहेगा नीलगिरी पहाड़ियां, यानी कि सी राइट आंसर हो जाएगा ग्यारहवें क्वेश्चन का सही उत्तर। दोस्तों अगला क्वेश्चन आता है, अंडी और ओपर तिपी नामक से प्रचलित विवाह किस आदिवासी समुदाय से संबंधित है? इस क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर क्या रहेगा? तो हो इस क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा, यानी कि option A is the right answer.
दोस्तों अगला क्वेश्चन आता है, उत्तर पूर्वी भारत के पहाड़ी एवं जंगली क्षेत्र में निम्नलिखित में से कौन सा प्रजातीय समूह पाया जाता है? इस क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर क्या रहेगा? बिल्कुल सही है, मंगलोइड, यानी कि right answer is option C, यह आपको याद रखना है। दोस्तों अगला क्वेश्चन आता है, आ, गद्दी निवासी हैं, ये कहाँ के निवासी है दोस्तों ये बताना है। तो बिल्कुल सही उत्तर आप लोगों ने क्या है, हिमाचल प्रदेश के, यानी कि राइट आंसर is B, ये आपको याद रखना है। दोस्तों अगला क्वेश्चन आता है, निम्नलिखित स्थानों में से कहाँ सोमपेन जनजाति पाई जाती है? देखिए पंद्रहवें क्वेश्चन का राइट आंसर क्या रहेगा दोस्तों? तो बिल्कुल सही उत्तर आप लोगों ने किया है और यहां पर राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों, राइट आंसर रहेगा निकोबार द्वीप समूह में, यानी कि बी राइट आंसर हो जाएगा इस क्वेश्चन का सही उत्तर। अगला क्वेश्चन दोस्तों आता है, सरहुल त्योहार कौन सी जनजाति मनाती है? दोस्तों मैं इस क्वेश्चन को जितना वेरी वेरी इंपॉर्टेंट लगाऊं उतना कम है, क्योंकि ये क्वेश्चन अभी जो एग्जाम चल रहा है दोस्तों उसमें भी पूछा गया है और जितने भी एसएससी या रेलवे के या फिर दोस्तों टीचिंग के एग्जाम होते हैं उनमें ये क्वेश्चन हमेशा से रिपीट होता है। इस क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर रहेगा बिल्कुल उरांव, यानी कि ऑप्शन ए राइट आंसर हो जाएगा भाई, ये आपको याद रखना है, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन आता है, निम्नलिखित जनजातियों में कौन बहुपति विवाह की प्रथा को मानता है? तो इस क्वेश्चन का जल्दी से आंसर बताएगा दोस्तों। ये माना जाता है टोडा जनजाति में। अच्छा ये इसको करेक्ट कर लेना, टोडा रहेगा, टोडा जनजाति है ना, इसमें मात्रा मिसिंग है, ये थोड़ी छोटी मोटी मिस्टेक हो जाती है, याद रखिएगा। अट्ठारहवां क्वेश्चन है दोस्तों, जारवा जनजाति पाई जाती है, ये जारवा जनजाति कहां पर पाई जाती है? तो इस क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर क्या रहेगा? निकोबार द्वीप समूह में, यानी कि सी राइट आंसर रहेगा अट्ठारहवें क्वेश्चन का सही उत्तर। दोस्तों उन्नीसवां क्वेश्चन क्या कह रहा है, निम्नलिखित राज्यों में से किस में अनुसूचित जनजाति नहीं पाई जाती है? दोस्तों आंसर बताइए। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या रहेगा? बिल्कुल सही दोस्तों, हरियाणा में कोई भी अनुसूचित जनजाति नहीं पाई जाती है। यह भी एक बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, याद रखने वाला क्वेश्चन है। दोस्तों अगला क्वेश्चन आता है, भारत की सर्वाधिक बड़ी जनजाति है। आई थिंक ये वाला तो कर लिया, नहीं, भारत की सर्वाधिक बड़ी जनजाति दोस्तों अगर बात की जाए वो हो जाएगा भील जनजाति, यानी कि सी राइट आंसर हो जाएगा भाई। अगला क्वेश्चन आता है, झारखंड राज्य की सबसे बड़ी जनजाति है। तो देखिए झारखंड राज्य की दोस्तों सबसे बड़ी जनजाति कौन सी है? ये भी बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, एग्जाम में बार बार रिपीट होने वाला क्वेश्चन है। संथाल जनजाति, यानी कि सी राइट आंसर हो जाएगा, एग्जाम में ये भी अभी पूछा गया था। अगला क्वेश्चन आता है, निम्नलिखित में से कौन सी जनजाति उत्तर प्रदेश और उत्तराखंड से संबंधित है? दोस्तों इस क्वेश्चन का जल्दी से आंसर बताइएगा।
तो शायद मैंने अभी आपको बताया था, थारू दोस्तों जनजाति हो जाएगा, यानी कि बी राइट आंसर रहने वाला है। अगला क्वेश्चन आता है, निम्न में से किस राज्य में जनजातीय समुदाय की पहचान नहीं की गई है? दोस्तों इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या रहेगा? अच्छा ये भी रिपीट सही हो गया हरियाणा में। अगला क्वेश्चन आता है दोस्तों, नाच गाकर अपनी जीविका कमाने वाली राजस्थान की जनजाति कौन सी है? तो इस क्वेश्चन का जल्दी से आंसर बताइएगा। दोस्तों राइट आंसर रहेगा ग्रासिया जनजाति, यानी कि ए राइट आंसर हो जाएगा भाई, याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन आता है, लुथाई जनजाति निवास करती है। तो लुथाई सॉरी लुसाई जनजाति निवास करती है, लुसाई रहेगा सॉरी। तो लुसाई जनजाति दोस्तों कहाँ निवास करती है? बिल्कुल सही उत्तर किया आप लोगों ने, अगर मिजोरम आंसर लगाया तो Mizoram is the right answer, ये आपको याद रखना है। अगला क्वेश्चन आता है, निम्न में से कौन धौलाधर श्रेणी की प्रमुख जनजाति है? दोस्तों इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या रहेगा? बिल्कुल सही है गद्दी, यानी कि राइट आंसर is B, ये आपको याद रखना है भाई, 26वें क्वेश्चन का राइट आंसर। दोस्तों अगला क्वेश्चन आता है, गद्दी लोग निवासी हैं, तो ये निवासी कहाँ के दोस्तों? हिमाचल प्रदेश के, यानी कि बी राइट आंसर हो जाएगा भाई। 28वां क्वेश्चन है, संथाल निवासी हैं, तो संथाल कहाँ के निवासी हैं मेरे प्यारे दोस्तों? ये निवासी है दोस्तों पूर्वी भारत के, यानी कि डी राइट आंसर हो जाएगा 28वें क्वेश्चन का सही उत्तर। दोस्तों अगला क्वेश्चन आता है, आ, कत्या बनाने वाली अनुसूचित जनजाति कौन सी है? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या रहेगा? ये दोस्तों हो जाएगा खैरवार जनजाति, यानी कि option C is the right answer. दोस्तों अगला क्वेश्चन आता है, झूमिंग करते हैं। दोस्तों ये करते हैं खासी जनजाति लोग, यानी कि बी राइट आंसर हो जाएगा, ये आपको याद रखना है। अगला क्वेश्चन आता है, निम्नलिखित जनजातियों में से कौन सी केरल में पाई जाती है? तो इस क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर क्या रहेगा? चेंचू जनजाति, यानी कि option A is the right answer. अगला क्वेश्चन आता है, ओराव जनजाति किस राज्य से संबंधित है? देखिए ओराव जनजाति जो है मेरे प्यारे दोस्तों, ये किस राज्य से संबंधित है? इस क्वेश्चन का जरा आंसर बताइएगा। राइट आंसर रहेगा झारखंड राज्य से, यानी कि C is the right answer. अगला क्वेश्चन आता है, आदिवासी समूह सहरिया किस राज्य से संबंधित है? तो इस क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर रहेगा राजस्थान राज्य से, यानी कि C is the right answer. अगला क्वेश्चन आता है, मुंडा जनजाति कहाँ निवास करती है? देखिए मुंडा जनजाति जो है मेरे प्यारे दोस्तों, ये निवास कहाँ पर करती है? झारखंड में, यानी कि बी राइट आंसर रहेगा 34 का सही उत्तर। 35 आता है, उत्तर प्रदेश की सर्वाधिक जनसंख्या वाली जनजाति निम्न में से कौन सी है?
दोस्तों इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या रहेगा? बिल्कुल सही, गोंड जनजाति, यानी कि सी राइट आंसर दोस्तों हो जाएगा। अगला क्वेश्चन आता है, निम्नलिखित में से किस राज्य में कुकी जनजाति मुख्यतः निवास करती है? यह भी बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों। देखिए जितने भी इंपॉर्टेंट या वेरी वेरी इंपॉर्टेंट बता रहा हूँ उनको तो जरूर याद कर लेना, क्योंकि किसी ना किसी एग्जाम में देखने को आपको जरूर मिल जाएंगे। दोस्तों मणिपुर इस क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा, यानी कि option A is the right answer. अगला क्वेश्चन आता है, लेप्चा तथा भूटिया जनजाति का निवास क्षेत्र कहाँ है? इस क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर रहेगा सिक्किम में, यानी कि option A is the right answer. अगला क्वेश्चन आता है, भारत की सर्वाधिक आग, अ, जनजाति है। दोस्तों इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या रहेगा? तो यहां पर राइट आंसर रहेगा दोस्तों, बिल्कुल यहां पर सही आंसर जारवा, यानी कि बी राइट आंसर हो जाएगा भाई। अगला क्वेश्चन आता है, संथालों में विवाह का सबसे सामान्य रूप कौन सा है? देखिए संथालों में दोस्तों विवाह का जो सामान्य रूप है वो कौन सा है? राइट आंसर is बुपला, यानी कि राइट आंसर डी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन आता है, गारो, खासी तथा जनजात, सॉरी जैंतिया जनजातियां किस राज्य में निवास करती है? तो इस क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर क्या रहेगा? बिल्कुल सही है, मेघालय, यानी कि राइट आंसर is D, ये आपको याद रखना है। चालीसवें क्वेश्चन का सही उत्तर। देखिए इकतालीसवां क्वेश्चन है, निम्नलिखित में भारत की सबसे बड़ी जनजाति कौन सी है? अच्छा ये क्वेश्चन रिपीट हो गया, चलिए इसका आंसर आप लोग कमेंट बॉक्स में बताइए, क्योंकि ये रिपीटेड क्वेश्चन हो गया दोस्तों। अगला क्वेश्चन आता है, एक जनजाति जो सरूल त्योहार मनाती है वह है। दोस्तों राइट आंसर रहेगा मुंडा जनजाति, यानी कि बी राइट आंसर हो जाएगा भाई। अगला क्वेश्चन आता है, ऋतु, अ, प्रवास किया करते हैं। तो इस क्वेश्चन का जरा आंसर बताइएगा। ये करते हैं दोस्तों भूटिया जनजाति लोग, है ना। Right answer is option A, ये आपको याद रखना है। चवालीसवां क्वेश्चन है, भारत की निम्नलिखित में से कौन सी जनजाति, अ, प्रोटो ऑस्ट्रेलियाई, अ, प्रजाति से संबंधित है? इस क्वेश्चन का राइट आंसर बताइए भाई। तो यहां पर राइट आंसर रहेगा आपका संथाल लोग, है ना। दोस्तों राइट आंसर हो जाएगा संथाल, यानी कि C is the right answer. तो ये आपको याद रखना है। अगला क्वेश्चन आता है, भारत के निम्नलिखित भागों में द्राविडियन प्रजाति मुख्यतः कहाँ संकेंद्रित है?
तो इस क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर रहेगा दक्षिण भारत में, यानी कि option A is the right answer. देखिए क्वेश्चन नंबर 46 है, निम्नलिखित में कौन सी अनुसूचित जनजाति दीपावली को शोक के रूप में मनाती है? ये क्वेश्चन भी रिपीट हो गया है, तो इस क्वेश्चन का आंसर भी कमेंट बॉक्स में बता दीजिएगा, ठीक है। अब एक क्वेश्चन और मैं आप लोगों से पूछता हूँ। क्वेश्चन है दोस्तों, सरहुल त्योहार कौन सी जनजाति मनाती है? ये टेस्ट क्वेश्चन है, इसी वीडियो से दोस्तों मैंने इस क्वेश्चन को लिया है। अगर आप लोगों ने इस वीडियो को यहाँ तक देखा है दोस्तों तो आप इस क्वेश्चन का आंसर जरूर बताइएगा। दोस्तों क्वेश्चन नंबर क्वेश्चन मतलब 45 या 46 जितने भी हैं, इनमें से आप लोगों ने कितने क्वेश्चन के आंसर सही किया ये भी जरूर बताइएगा कमेंट बॉक्स में। और गणतंत्र दिवस के ऑफर का दोस्तों लाभ उठाने के लिए आप डायरेक्टली नीचे दिए गए डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक पर क्लिक करके आप इस PDF को परचेज कर सकते हैं। इस PDF में आपको 7000 क्वेश्चन मिलेंगे, 6000 ये और एक दोस्तों 1000 स्टैटिक जीके के क्वेश्चन आंसर्स आपको तब मिलेंगे जब आप पेमेंट करके हमें व्हाट्सअप नंबर पर अपना स्क्रीनशॉट भेज देते हैं, ठीक है। कोई डाउट होगा तो आप व्हाट्सअप नंबर पर मैसेज करके पूछ सकते हैं। बाकी ये सभी PDF आपको केवल हंड्रेड रुपीज़ में दोस्तों मिल रही है। और आप लोग जानते हैं दोस्तों, अगर आप लोगों ने इन PDF को पढ़ लिया तो जीके और इकोनॉमिक्स, Polity और physics, chemistry, biology, current affair, computer, static GK, इनसे बाहर कोई क्वेश्चन नहीं जाने वाला है। 90% की मैं गारंटी लेता हूं दोस्तों, एक भी क्वेश्चन बाहर नहीं जाएगा अगर आप लोगों ने पढ़ लिया तो ध्यान से। और ये मुश्किल से आपका एक से दो महीने का कोर्स होगा, अगर आप लोग ध्यान से पढ़ें तो एक से दो महीने में आप ये सारे क्वेश्चंस को खत्म कर सकते हैं, ठीक है। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। Thank you so much, bye bye, take care.